जब एक चलती ट्रेन में लगी आग, हनुमान जी ने बचाया अपने भक्तों को उड़ते उड़ते दिये भक्तों को तर्शन। आप देख रहे हैं हनुमान तर्शन। राम भक्त हनुमान जी ने अपने भक्तों को कई चमतकार दिखाए हैं, जिसकी वज़व से भक्तों के मन में भग्वान को लेकर विश्वास हमेशा बना रहता है। एक ऐसा ही विश्वास बिजनौर के आलोक राव का है। जी हां। जिनका मानना है। यदि हम मन्से हनुमान जी से संकट के संवे सहयता मांगते तो वह भवश्य ही आके अपने भक्तों को बचाते है। ऐसा ही कुछ हनुमान भक्त आलोक के साथ भी हुआ। जी हाँ आलोक अपने परिवार के साथ गाउ में चोटी मनाने जा रहा था अचानक उनके साथ रेल में एक ऐसा खतरनाक हाथा हुआ जिन्हें उन्हें सोयम हनुमान जी ने बचाया उनके विश्वास ने ना सिर्फ उने बचाया बलकि अन्य लोगों की जान भी सिर्फ आलोक राओ की वज़े से ही बची दरवसल आलोक राओ अपने परिवार के साथ ट्रेन से अपने गाउं जा रहे थी राओ के करीब बारा बचे मुसाफिरों से भरी ट्रेन ट्रैक पर चल रही थी आजानक से ट्रेन में टेकनिकल दिक्कत आने की वज़ा से ट्रेन में धीरे धीरे आग लगने लगी नीद ने बैठे लोगों को ये बात पता ही नहीं चली जब ट्रेन में आग की लपटे तेज़ी से फूरी ट्रेन में फैल गई तो लोगों को जलने की बद्बू आने लगी यह देखकर सभी लोग घबरा गए अब सभी को लगने लगा कि आज उन में से कोई नहीं बचेगा लेकिन आलोग ने सभी को कहा हम सब सुरक्षित बच जाएंगे आप लोग घबराएं नहीं बस मेरे साथ मिलकर सब हनुमान जी का सुमरन करे वहाँ पर बच्चे से लेकर बढ़े तक हनुमान जी का नाम बिना रुके लगातार चपने लगे इतने में ही एक लंबा चोड़ा आदमी ट्रेन में चड़ा जिसको किसी ने कभी नहीं देखा था सबी लोग हैराम थे कि ये कब हमारे साथ हमारे ट्रेन में चड़ा वो आदमी आग की लफटों को पार करते हुए ड्राइवर की जगह पर गया और ट्रेन रोकी जिसके बाद वहाँ पर पानी की कई टंक्या रखी थी उसमें से पानी लेकर वो आदमी ट्रेन पर डालने लगा जिसके बाद आग बोजने लगी धिरे धिरे लोग ट्रेन से उतरने लगे सब ही सुरक्षि जगह पर पौँच कर उसातनी का शुक्रियादा करने वाले थे इतने महीं वह देखते हैं कि वह एक अंजान आदमी आसमान पर उड रहा था जैसी लोग उसकी वीडियो बनाने लगे तो वह अचानक से गायब हो गया ये देखकर सभी रुके हुए लोग अचमबित रह गए और हाद जोड़ कर खड़े हो गए इसके बाद सभी मुसाफिरों ने आलोग के हाद जोड़ कर उनका धन्यवाद दिया अगर आप नहीं होते तो आज हम जिन्दा नहीं होते लेकिन आलोग ने कहा आज हम सिर्फ जिन्दा हैं तो सिर्फ और सिर्फ हन्मान जी के वज़े से यदि वो नहीं होते तो आज हम बच नहीं पाते ये हमारा विश्वास था जो उनको यहां लेकर आया दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी है वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा स्यादा शियर भी करें मिलें अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धानवाद देखते रहिए हनुमान दर्शन